हाय दोस्तों, गुड आफ्टरनून। आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। यूट्यूब चैनल पर CCEI with Job में आप लोग का हार्दिक स्वागत है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इसमें इसके पहले हमने बीस क्वेश्चन कराया था, बीस से आज हम चालीस तक का क्वेश्चन इसमें इंक्लूड करेंगे। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर है, क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रैक्टिस सेट है, आप लोग ज़रूर देखिएगा। छोटे छोटे ही क्वेश्चन से बड़े क्वेश्चन बनेंगे, तो छोटे छोटे पॉइंट को आप इंक्लूड करते जाएंगे, उससे बड़े टॉपिक बनेंगे। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि भारत की केंद्रीय स्वास्थ्य व्यवस्था है, तो क्या स्वास्थ्य व्यवस्था है? स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, स्वास्थ्य सेवाओं का सामान्य निदेशालय, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय, उपयुक्त सभी। तो भारत की केंद्रीय स्वास्थ्य व्यवस्था है, ये सभी हैं, उपयुक्त सभी माना गया है। सेकंड क्वेश्चन है ट्वेंटी टू का है, समय एवं समय एक बहुमूल्य साधन है, डॉट डॉट क्या है? साधन है। तो निहित है, मानवीय है, अर्जित है, गैर मानवीय है। समय एक बहुमूल्य मानवीय साधन है, समय एक बहुमूल्य मानवीय साधन है। सी इसका आंसर सही होगा। आगे क्वेश्चन है कि इस इनमें से वह कौन सा गंध रहित प्रशीतक है जो कि मनुष्यों के लिए विषाक्त नहीं है और घरेलू रसोई घरों में मानक उपकरण बन गया है? क्या है? फ्रियान है, नियान है, बेंजीन है, सल्फर है। तो इसका आंसर क्या होगा? फ्रियान। ए इसका आंसर सही है। आगे क्वेश्चन है कि अमानवीय साधन जो कि सामाजिक सुविधाओं के अंदर आते हैं, पार्क है, पुस्तकालय है, उपभोक्ता केंद्र है, ये सभी क्या है? ये सुविधाएं कहाँ पे है? अमानवीय साधन के अंदर, ये सामाजिक है, सार्वजनिक के अंतर्गत आते हैं। पार्क में भी सभी लोग आते जाते हैं। पुस्तकालय, ये मेरा पर्सनल सब नहीं है, तो जो पर्सनल चीज़ें जैसे घर है आपका पर्सनल, उसमें बाहरी लोग का आवागमन नहीं है, लेकिन पुस्तकालय है, पार्क है, उपभोक्ता केंद्र, यहाँ पे सभी बाहरी सामाजिक रूप से होता है, सार्वजनिक होता है, सभी का आना जाना होता है। इसलिए क्या है, अमानवीय साधन जो सामाजिक सुविधाओं के अंदर आते हैं ये सभी आएंगे। डी इसका आंसर सही है। आगे क्वेश्चन है कि साधन क्या है? सीमित है, असीमित है, सदैव अकेले काम में आने वाला है, आसानी से उपलब्ध है। तो साधन क्या है? सीमित है। साधन क्या है? सीमित साधन होता है। ए इसका आंसर सही। आगे क्वेश्चन है कि एक ट्रे स्ट्रेट लाइन क्या है? एक स्ट्रेट लाइन किचन में सभी उपकरण और अलमारियाँ किसके साथ में रखी जाती हैं? एक दीवार के, दो दीवार के, तीन दीवार के, चार दीवार के। तो अगर एक स्ट्रेट लाइन की बात कही है तो एक स्ट्रेट लाइन, एक स्टैंडिंग लाइनिंग के लिए बात कही गई है, तो इसमें एक दीवार के किचन होंगे।
आगे क्वेश्चन है कि रसोई घर में आग की दुर्घटना को रोकने के लिए व्यक्ति को क्या करना चाहिए? खाना पकाते समय नायलॉन के कपड़े पहने, खाना पकाने के बाद गैस सिलेंडर बंद करें, खाना पकाने के दौरान कीट निरोधक स्प्रे का उपयोग करें, रसोई घर में केरोसिन तेल रखें। सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या होगा? खाना पकाने के बाद गैस को अगर हम बंद कर देंगे तो कोई ऐसी कोई दुर्घटनाएँ नहीं होंगी। बीस का ऑप्शन सही होगा। आगे क्वेश्चन है कि आधुनिक समय में पर्दों, कालीन, फर्श इत्यादि को साफ करने का सर्वोत्तम यंत्र है। तो क्या है? झाड़ू है, ब्रश है, वैक्यूम क्लीनर है, झाड़न है। तो क्या होगा इसका आंसर? जो इस समय आधुनिक समय में चल रहा है, पर्दों और कालीन, फर्श आदि इन सभी को साफ करने के लिए एक मशीन बनाया गया है। वो मशीन का क्या नाम है? Vacuum cleaner. इससे क्या होता है? पर्दों और कालीन, कालीन फर्श इन सभी को साफ किया जाता है। सी इसका आंसर सही होगा। आगे क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा वस्त्रालंकार का सिद्धांत नहीं है? संतुलन है, समानता है, प्रकाश है, रिदम है। तो इनमें से कौन सा वस्त्रालंकार का सिद्धांत नहीं है? तो प्रकाश क्या है? ये वस्त्रालंकार का सिद्धांत नहीं माना गया है। बी इसका ऑप्शन सही होगा। आगे क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अरीय संतुलन का उदाहरण है? अरीय संतुलन का उदाहरण है वैकल्पिक रंगीन टाइल्स है, विशाल केंद्रीय चित्र किनारों पर दो छोटे चित्र, साड़ी बॉर्डर पर मोटिफ की आवृत्ति चक्र के अर। तो इसका आंसर होगा कि बा, साड़ी बॉर्डर पर मोटिफ की आवृत्ति क्या होता है? अरीय संतुलन के उदाहरण के अंतर्गत आती है। सी इसका आंसर सही है। आगे क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा पार्ट रेफ्रिजरेटर के ताप को नियंत्रित करता है? फ्रीजर है, मोटर है, चिल ट्रे है, नियामक है। तो नियामक क्या करता है? रेफ्रिजरेटर के ताप को नियंत्रित रखता है। डी इसका ऑप्शन सही होगा। आगे क्वेश्चन है कि कमरे की सजावट में औपचारिक संतुलन कौन सा है? तो केंद्र के दोनों ओर एक बराबर की वस्तु रखना, केंद्र के ऊपर नीचे अलग अलग रंग में उपयुक्त में से कोई नहीं। जब कमरे की सजावट औपचारिक रूप से उसका संतुलन देखा जाए तो उसमें जब कोई भी केंद्र पर अगर हम एक केंद्र के दो कोने पर हम रखते हैं कोई वस्तु तो उसे हम समान रूप में रखेंगे, तो दोनों केंद्रों के बराबर वस्तु रखेंगे। दोनों दो क्या है, दोनों कोना पर क्या करेंगे, समान वस्तु को रखेंगे। इससे क्या होता है, औपचारिक संतुलन बना रहेगा। ए इसका आंसर सही है। आगे क्वेश्चन है कि पराग कलर चार्ट के अनुसार तीन प्राथमिक कलर कौन से हैं? तो बैगनी, हरा, नारंगी है, लाल, पीला, नीला है, काला, नीला, गुलाबी है, कत्थई, सफ़ेद, लाल है। तो पराग ने तीन कलर को प्राथमिक रूप दिया है, लाल, पीला, नीला को। बीस का आंसर सही होगा। आगे क्वेश्चन है कि मुद्रण के लिए पटल तैयार करने का सही क्रम है तो पटल को धोना, डिजाइन ट्रेस करना और मुद्रण हेतु पटल का अनुपयोग, धूप कृत्रिम प्रकाश में ले जाना, पायस की परत चढ़ाना और सुखाना। तो इसका आंसर क्या होगा? बीस का आंसर होगा डिजाइन ट्रेस करना और मुद्रण हेतु पटल का अनुप्रयोग करना।
आगे क्वेश्चन की ओर चलती हैं कि जब पिघले हुए घी में अम्ल क्या है शक्कर के साथ मिलाया जाए और उसका रंग डॉट डॉट हो जाए, ये क्या दर्शाता है? घी में वनस्पति घी की मिलावट क्या दर्शाता है? नीला हो जाता है उसका रंग की हरा हो जाता है, गहरा लाल हो जाता है, काला। हम उसे पहचानेंगे कैसे कि उसमें ये मिलावट है क्या है घी में और वनस्पति घी में, तो ये इसका रंग क्या होता है? गहरा लाल हो जाता है। बी इसका आंसर सही है। आगे क्वेश्चन है कि प्राकृतिक संवातन के अंतर्गत आता है तो क्या वातानुकूल, एग्जॉस्ट फैन, संवहन धाराएं, ये सभी। तो क्या है प्राकृतिक संवातन के अंतर्गत क्या आते हैं? संवहन धाराएं आती हैं। प्राकृतिक की बात कही गई तो संवहन धाराएं आएंगे। बस संवातन की बात कही जाती तो भी या तो इसमें हवा का आवागमन की है तो या संवातन के अंतर्गत सभी आएंगे, लेकिन प्राकृतिक बात यहाँ पे प्राकृतिक लगा दिया गया तो संवहन धाराएं आएंगी। आगे क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा संचार में बाधा नहीं है? तो शोर है, भाषा है, आय समूह है, बोरियत है। ऐसा कोई संचार में बाधा नहीं, अगर बोरियत नहीं, बोरियत क्या है, ये कोई बाधा नहीं है संचार के अंतर्गत। आगे क्वेश्चन है कि पर्दा हमेशा लगाना चाहिए, तो पर्दा हमेशा कैसा लगाना चाहिए? मोटा था क्या है पूरे दरवाजे एवं खिड़कियों पर, पतला एवं आधे दरवाजे एवं खिड़कियों पर। तो इसका आंसर ए ही होगा, मोटा तथा पूरे दरवाजे एवं खिड़कियों पर। आगे क्वेश्चन है डॉट डॉट यह व्यक्तित्व विकास का तीसरा भाग है, परा अहम, विश्वास, अहम, ईट। इसका जो व्यक्तित्व का क्या है, ईट, ईगो, सुपर ईगो की बात कही गई तो तीसरा भाग पूछा गया है तो क्या है, परा अहम है, पहला ईट है, दूसरा ईगो है, तीसरा आपका सुपर ईगो है। तो यहाँ पे क्या है, पराम तीसरे भाग की बात कही गई तो परा अहम होगा, ए इसका आंसर सही होगा। आगे क्वेश्चन है कि फ्लैश कार्डों की अधिकतम संख्या हो सकती है, तो फ्लैश कार्डों की अधिकतम संख्या कितना हो है इसमें बीस से बाईस है, पंद्रह से बीस है, दस से बारह है, छः से आठ है। तो इसका आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये क्वेश्चन पढ़ा हुआ है, आप लोग बताइएगा, आप लोग के लिए क्वेश्चन है, इसका आंसर हम नहीं बताएंगे, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही, हमने चालीस क्वेश्चन तक का यहाँ पे कंप्लीट करा दिया है। अब इसके बाद नेक्स्ट दिन हम कल क्वेश्चन लाएंगे, इससे इसके बाद का क्वेश्चन। तो आज के लिए इतना ही। I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा और क्वेश्चन को ज़रूर पढ़िएगा। आज के लिए इतना ही। Thanks, thanks for watching.